ही गाइस वेल्कम बैक्ट आफे चैनल आज की वीडियो में पताऊंगा अगर आपको भी यह प्रॉब्लम आ रहे है कि लिखा रहा है डिवाइस मैनेज़ पाइडमिन आटोमेटिकली इस सेटिंग सुन ऐसा कुछ लिखा रहा है तो इसका क्या मतलब होता है यह पताऊंगा त कैसा कुछ लिखा रहा है इसका मतलब यह है कि जो आपकी ओर्कनाइज़ेशन है वो कुछ लो हैं इन्फॉर्क इन्फॉर्स कर दिया आपके वहां पर डिवाइस में जैसे आपकी वह परसनल परफाइल यह डिवाइस में वह एड हो जाएंगे तो जब आप किसी एप यहां किसी डाटा को आप व्यू करने की कोशिश करोगे तो वो आपकी पॉलिस से आपको अफेक्ट करेंगी जो आपकी डिवाइस में अल्रेडी लगे होगी तो इसको सॉल्फ करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा वो मैं आपको बताऊंगा तो इसको सॉल्फ करने के लिए तो यह प्रोब्म तब आती है अगर आपने जो आपका जो डिवाइस है वो अपने रिसेट किया हो तो एक आपकी जो डाटा को बिचाने की कोशिच करती है क्योंकि आपको किसी ने डिवाइस चोरी कर लिए और आपको वाइब डाटा करके आपको डिवाइस ओपन करने की तो इसको solve करने के लिए अगर आप इसको off करना चाहते हैं तो आपको अपने Google के Google Admin console में sign in करना है वहाँ पर sign in करने के बाद admin console में आपको menu देखेगा menu में जाने के बाद वहाँ पर एक device का option देखेगा devices का तो जैसी devices पर मैं click करता हूँ यहां पर mobile and end points का option देखेगा इस पर click करने के बाद यहां पर setting का option देखेगा setting में जाने के बाद universal setting और वहां पर जाने के बाद general पर जाना है general पर जाने के बाद आपको mobile management का option देखेगा तो यहां से आप manage कर सकते हो आपने mobile management को इसको turn off का option है वहाँ turn off भी कर सकते हो और इसको custom भी कर सकते हो और unmanage भी कर सकते हो तो ऐसे इसको आप change कर सकते हो और यहां से save कर दीजेगा आपकी सारी problem solve हो जाएगी तो वीडियो का like करें और चनल को subscribe जुरूर करें